Friends birthday change करना तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है बट प्रॉब्लम आती है तब जब birth date पर कोई लिमिट आ जाती है। तो फ्रेंड्स मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ। प्रोफाइल पे आ जाने के बाद हम यहाँ पे जैसे सेटिंग में आ जाते हैं। तो सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे अकाउंट सेंटर में birth date change करने का ऑप्शन दिया है। तो यहाँ पे अकाउंट सेंटर पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स के ऊपर हम जैसे क्लिक कर देते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे birth date change करने का ऑप्शन है। तो इस वाले ऑप्शन पे हम जैसे क्लिक कर देते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम जैसे एडिट के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे बताया जाता है कि अभी आपने अपने birth date को चेंज किया है, अब कुछ दिन यहाँ पे आपको वेट करना होगा। एंड यही नहीं फ्रेंड्स, यहाँ पे हम जैसे ओके पर क्लिक कर देते हैं and who can see your birthday पे क्लिक कर देते हैं and after click change visibility on Facebook इस पर हम क्लिक कर देते हैं एंड इस जगह पे आते हैं तो यहाँ से भी हम birth date change नहीं कर पाते एंड यहाँ पे भी थोड़ा डिफरेंट मैसेज लिखा हुआ आ जाता है लिमिट का ही। तो फ्रेंड्स आफ्टर लिमिट आप अपने birth date को कैसे चेंज कर सकते हो वो आज की इस वीडियो में देखने वाले। ध्यान से वीडियो को देखिए, वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर करना फ्रेंड्स। 50 लाइक का ही टारगेट है, ज़रूर इस टारगेट को कंप्लीट करना। एंड स्पेशली आपके कमेंट के ऊपर के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करना। चलिए without any wasting your time जानते तरीका। तो फ्रेंड्स बिल्कुल सिंपल एंड आसान तरीका है, तो ध्यान से वीडियो को स्किप ना करते हुए एंड तक देखते रहिए। तो पहली बात, यहाँ पे आपको facebook एप्लीकेशन को क्लोज करना है। जैसे facebook एप्लीकेशन आप क्लोज़ करेंगे, क्लोज़ करने के बाद यहाँ पे आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे क्रोम ओपन करेंगे तो क्रोम में यहाँ पे आपको सर्च करना है facebook डॉट कॉम। जैसे फ्रेंड्स आप सर्च करेंगे आप लॉगिन पेज पे आ जाएंगे, मतलब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यूज़र नेम पासवर्ड डाल के facebook को यहाँ से आपको लॉगिन करना है। तो फ्रेंड्स मेरे facebook को मैंने यहाँ पे लॉगिन करके रखा है। अब सिंपली कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे क्लिक करना है एंड इस टैब को क्लोज करके फिर से क्रोम ओपन करना है। अब जैसे क्रोम ओपन करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्रोम में यहाँ पे क्लिक करना है, एक लिंक को आपको पेस्ट करना है जो मेरे कमेंट बॉक्स में आपको दिख जाएगी। मतलब कमेंट बॉक्स में एक लिंक एड्रेस दिख जाएगा, उसे कॉपी करके यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली इस वाले आइकॉन पे क्लिक करके सर्च कर लेना है। फ्रेंड्स आगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली आप birth date change कर सकते हो। तो पहले यहाँ पे ईयर्स पे क्लिक करके ईयर सिलेक्ट करना है। ईयर सिलेक्ट करने के बाद जो मंथ है उसे यहाँ पे सिलेक्ट करें एंड उसके बाद जो डेट है उसे यहाँ पे डाल दीजिए। अब क्यों चेंज करना चाहते हो उसका रीज़न दे सकते हैं। प्लीज़ सेलेक्ट पे क्लिक करें एंड यहाँ पे कई सारे रीज़न है, इनमें से कोई भी रीज़न एक सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप रियली में birth date change करना चाहते हो तो फर्स्ट ऑप्शन पे आप सिंपली क्लिक कर दीजिए, ये बेस्ट ऑप्शन है friends. This is my real date of birth, इस पे आपको टिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको चूज फाइल पर क्लिक करना है एंड उस डॉक्यूमेंट को ऐड करना है जहाँ पे birth date मेंशन हो, जहाँ पे रियल आपकी birth date मेंशन हो। तो यहाँ पे मैं आधार कार्ड को सिलेक्ट कर देता हूँ। आधार कार्ड के आगे का फोटो एंड वहाँ पे वो birth date मेंशन होनी चाहिए फ्रेंड्स, ध्यान से देखिए वो क्लियर दिखनी चाहिए। ओके, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली सेंड पर क्लिक करना है।
अब इसके बाद आपको कुछ दिन वेट करना है, मतलब एक दो दिनों में ही आपकी birth date यहाँ पे चेंज हो जाएगी। फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो उस स्थिति में फ्रेंड्स सेकंड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है, तो उसे भी देख सकते हैं। कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। और एक इंपॉर्टेंट बात, अकाउंट सेंटर से अगर आप birth date change करना चाहते हो तो उस स्थिति में 14 डेज तक आपको वेट करना ही होगा। उसके बाद आप बड़ी आसान से अकाउंट सेंटर में जाके एडिट पे क्लिक करके वहाँ से birth date change कर सकते हो। वैसे कमेंट बॉक्स में रीज़न बता सकते हैं कि birth date आप क्यों चेंज करना चाहते हो। वैसे रीज़न बताएंगे तो मैं आपकी हेल्प कर सकूँगा, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। वैसे जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स। अब और किस टॉपिक के बारे में जानकारी जानना चाहते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। कमेंट करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करना, जिससे उस कमेंट के ऊपर की वीडियो आप देख सके। तो धन्यवाद फ्रेंड्स आपके MH भाई का वीडियो देखने के लिए। Thank you, thanks for watching this video.